तीन दिन में प्लेटलेट्स की समस्या को ठीक करने का बेहतरीन सा उपाय बता रही हूँ। अगर किसी की प्लेटलेट्स कम हो गई हैं दोस्तों तो आप उसे तेज़ी से पूरा करने के लिए ये कुछ नुस्खे अपना सकते हो। आजकल जो है दोस्तों, बुखार या वायरल इन्फेक्शन वगैरह होता है ना तो उसमें भी अक्सर देखा गया है कि बुखार होने के कारण भी आपकी जो प्लेटलेट्स होती हैं वो कम हो जाती हैं, या फिर और भी इसके कारण जो हैं हो सकते हैं। जब प्लेटलेट्स कम होती हैं तो आपको कुछ इस तरह के लक्षण दिखाई देते हैं दोस्तों, जैसे आपकी नाक से खून बहना, मसूड़ों से खून बहना, त्वचा पर लाल लाल चितके हो जाते हैं। आपने देखा होगा जैसे पित्ती उपड़ती है ना, उसी तरह की थकान बहुत ज़्यादा लगती है, कमजोरी सी हो जाती है, पेट में और सिर में दर्द होता है दोस्तों, और भूख बिल्कुल भी नहीं लगती है। कभी-कभी आपको ऐसा लगेगा कि उल्टी हो जाएगी, आपको वोमिटिंग हो जाएगी, और कभी-कभी इसमें दस्त जैसे लक्षण भी दिखाई देते हैं। तो आज जो नुस्खा आपको बता रही हूँ ना, बहुत ही खास नुस्खा है दोस्तों। आप इस नुस्खे को डॉक्टर की दवाई के साथ साथ भी कर सकते हो, क्योंकि प्लेटलेट्स जिसकी कम होती है ना, उनको तुरंत ही जो है इसका उपचार करवाना चाहिए दोस्तों। तो आज जो नुस्खा आपको बता रही हूँ ना मैं, बहुत ही खास नुस्खा है। इसके लिए आपको क्या करना है, बहुत आसान नुस्खा है। आप यहाँ पे देख रहे हैं मेरे पास एक तांबे का छोटा पात्र है। आप जो है ना अपने घर में रखी तांबे की कोई भी चीज़ ले सकते हो, बहुत बड़ी नहीं होनी चाहिए, इस तरह की छोटी। यहाँ तक कि आपके पास अगर सिक्का रखा है, जो पहले के समय में सिक्के आते थे वो भी तांबे वगैरह के होते थे, अगर किसी के घर में है तो उसका इस्तेमाल कर ले, लेकिन सभी के घरों में नहीं होता है, इसलिए मैं आपको इस तरह के बर्तन के साथ में बता रही हूँ दोस्तों। ये आपको पंद्रह बीस रुपए में पास की दुकान से, जो बर्तन की दुकान होती है वहाँ पे आसानी से मिल जाएगा, आप ला सकते हो। तांबे का आपको लाना है और इसको सबसे पहले आप साफ करना दोस्तों। इसको आप नींबू लेकर थोड़ा सा नमक लगाकर उस पे घिसेंगे तो ये बिल्कुल साफ हो जाएगा। इसको साफ करना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे जो चीज़ें आपको बता रही हूँ ना, उनका ध्यान आपको खास रखना है। उसके बाद में आप नुस्खा अपनाना, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, आप खुद हैरान रह जाएंगे। ये इतना ज़्यादा फ़ायदा देने वाला नुस्खा है दोस्तों। आजमाया हुआ नुस्खा मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले आप इसको साफ़ करेंगे, चाहे सिक्का ले रहे हैं, चाहे इस तरह का छोटा आप पात्र ले रहे हैं, या फिर आप कोई भी छोटा लोटा ले रहे हैं, या फिर कोई भी तांबे की जो चीज़ आपके घर में, जैसे बर्तन कोई टूट जाता है, फूट जाता है, तो उसका छोटा सा टुकड़ा निकाल कर ले सकते हो आप। एक जो सिक्का होता है ना, कॉइन होता है, उसके जितना, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो। साफ़ करने के बाद में ही आपको इस्तेमाल करना है। इसको तैयार करने से पहले आप क्या करेंगे, साफ़ करके इसको रख लेंगे साइड में। फिर आपको लेना है एक जो चाय वाला कप होता है ना, इतना साफ पानी।
पीने का जो पानी होता है वो पानी आपको लेना है, इसमें साफ पानी आपको लेना है दोस्तों। अब क्या करेंगे, जो आपने ये बर्तन लिया है तांबे का, साफ करने के बाद में आप इसे चिमटे से इस तरीके से पकड़ना, पकड़ से पकड़ सकते हो, चिमटे से पकड़ सकते हो, और इसको आप गैस पे रख के इतना गर्म करना कि ये पूरा लाल दिखने लग जाए, गर्म होकर एकदम लाल हो जाएगी। जैसे ही आपको लगेगा ये लाल हो गया है, बहुत अच्छे से गर्म करना है, ऐसे नहीं कि हल्का सा गर्म हुआ और आपने आगे का प्रोसेस शुरू कर दिया, नहीं, बिल्कुल नहीं, अच्छे से गर्म करना है। जो भी आप बर्तन लेंगे, पानी इतना होना चाहिए कि वो बर्तन पानी के अंदर अच्छे से डीप हो जाए। जैसे मैंने कांच के गिलास में लिया है, ये जो बर्तन है ना मेरा, ये बिल्कुल एक इंच का भी नहीं है, तो मैंने यहाँ पे इसी के अनुसार यहाँ पे पानी लिया है। ये छोटा है तो अगर आप कोई बड़ा बर्तन ले रहे हैं तो उतना ज़्यादा पानी आपको नहीं लेना, आप ध्यान ये रखना, छोटे से छोटा सिक्का बर्तन या फिर इसका टुकड़ा काट के आप ले सकते हो। जिनको समस्या है उनको पाँच दस रुपये से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है दोस्तों। आप इस तरह का पात्र लाकर उसको साबुत इस्तेमाल कर सकते हो या फिर बड़ा पात्र है आपके घर में कोई तो उसका टुकड़ा काट के भी इस्तेमाल कर सकते हो। इसको आपको कम से कम पाँच बार गर्म करना है दोस्तों। सिक्का ले रहे हैं तो भी और इस तरह का छोटा बर्तन ले रहे हैं तो भी पाँच बार आप गैस पे रखेंगे और पाँच बार ही आपको इस पानी के अंदर ठंडा करना है। ठंडा इस पानी के अंदर जब पाँच बार हो जाएगा ना, उसके बाद में आप बर्तन को साइड में रख देना और जो पानी है अगर वो गर्म है तो उसको थोड़ी सी देर रख के आप टेम्परेचर कम होने दें, क्योंकि क्या होता है बार बार आप पानी के अंदर एक कप पानी है और गर्म बर्तन इसके अंदर डालेंगे, सिक्का डालेंगे तो ये गर्म हो जाता है और अच्छा गर्म डालेंगे तो ये अच्छा ही गर्म हो जाता है। पाँच बार आप डालते हैं तो उसके बाद में आपको इसको थोड़ा सा रख देना अगर गर्म हो गया है तो पानी को, और बर्तन जो है ना उसको भी आप साफ सुथरी जगह में अच्छे से रख देना। इसका आपको दोबारा इस्तेमाल करना है। ये जो नुस्खा है ना आपको तीन दिन तक दिन में एक से दो बार ज़रूर इस्तेमाल करना है दोस्तों। इसको आप खाली पेट या खाने के बाद में कभी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जिनको दिक्कत है ना आप तीन दिन देकर देखना, इससे बहुत जल्दी जो है ना प्लेटलेट्स पूरी होती हैं दोस्तों। और इसके साथ साथ आप दवाइयाँ भी दे सकते हो डॉक्टर की, ऐसा नहीं है कि आप ये कर रहे हैं तो दवाई बंद कर दें। कई बार क्या होता है हम दवा देते रहते हैं लेकिन फिर भी जल्दी से कवर नहीं होती है प्लेटलेट्स, तो इससे बहुत जल्दी जो है कवर होंगी और दवाई भी इसके साथ साथ आपको देनी है, क्योंकि ये जो नुस्खे होते हैं ना इनको आप आसानी से दे सकते हो दवा के साथ में भी, ऐसा नहीं है कि नहीं दे सकते हैं। इसलिए मैं आपको बता रही हूँ दोस्तों, जिनको भी ये समस्या होती है ना उनको आप ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। और मैं तो बोलती हूँ आप सभी के पास शेयर कर देना, क्योंकि ऐसी चीज़ें हैं दोस्तों, किसी को इनसे कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, किसी को इससे ज़्यादा पैसे नहीं लगाने हैं और दवाइयों से कहीं ज़्यादा फ़ायदेमंद ये नुस्खा है। दवाइयों के साथ में भी इसे अपना सकते हो। और जिन्होंने भी पहले इस नुस्खे को आजमाया है तो कमेंट करके ज़रूर बताना अपने दोस्तों के पास, रिलेटिव के पास और अपने पड़ोसियों के पास। अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो ज़रूर शेयर करें, क्योंकि पहले इतनी ज़्यादा ये समस्या सुनने में नहीं आती थी दोस्तों, लेकिन आजकल जो है ना, हल्का सा कोई बीमार होता है तो सबसे पहले ये समस्या आ जाती है कि प्लेटलेट्स कम हो गई है। तो ये ऐसे नुस्खे हैं, अगर आपको लग रहा है ऐसी समस्या है तो आप तुरंत बना कर लेना शुरू कर दे। दिन में दो बार ले सकते हो इसे, तीन दिन तक आप देखेंगे झट से आपकी प्लेटलेट्स जो है पूरी हो जाएंगी। इनके साथ साथ आपको खाने पीने का भी खास ध्यान रखना है दोस्तों। इसके लिए आप बकरी का दूध ले सकते हैं, पपीते के जो पत्ते होते हैं उसका रस निकाल कर ले सकते हैं और कीवी जो फल होता है ना, आप वो ले सकते हैं। ये भी आपकी हेल्प करेंगे प्लेटलेट्स को जल्दी पूरा करने के लिए दोस्तों। अगर किसी को ये समस्या है तो आजमा कर देख सकते हो नुस्खा। अगर आपको फ़ायदा मिलता है तो कमेंट ज़रूर करना दोस्तों। अगर आपको आज का हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट और मेरे चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।